जैस्मिन और अली ने अपनी शादी पर इशारा करते हुए कहा जब तक हम तारीख की घोशना नहीं करते तब तक प्रतीक्षा करें अली गोनी और जैस्मिन भासिन ने बिग बॉस 14 के घर में एक दूसरे को डेट करना शुरू किया था पर शोग खत्रों के खिलाडी 9 के बाद उनका कहना था कि वे बस अच्छे दोस्त हैं टेलिविजन की पसंदिता जोडी अली गोनी और जैस्मिन भासिन जल्दी शादी कर सकते हैं दोनों अभी निताओं ने अपने अपने शोशल मीडिया अकाउंट पर विडियो साजा किया जहां वे अपने प्रशंसकों को बता रहे हैं कि उन्होंने अपने माता पिता को बता दिया है और वे काफी खुश हैं और अपनी शादी की मनजूरी के बारे में संकेत दे रहे हैं अली और जैस्मिन ने बिग बॉस 14 के घर में एक दूसरे को डेट करना शुरू किया था जब से वे रियालिटी शोओ खत्रों के खिलाडी सीजन 9 में एक साथ दिखाई दिये तब से वे सबसे अच्छे दोस्त हैं अली द्वारा साजा किये गए वीडियो में उन्हें यह कहते वे सुना जा सकता है कि आखिर बात पक्की हो गई है जैस्मिन और मैंने अपने माता पिता को सूचित किया है और हम बहुत खुश है अब केवल निवंतरन पत्र छपने है लेकिन हमने सोचा कि हम सभी को डिजिटल रूप से सूचित करेंगे तो हाँ जैस्मिन ने भी अपने इंस्टेग्राम अकाउंट पर एक वीडियो शेर किया वीडियो में उन्होंने कहा आप सभी ने अली का वीडियो तो देखा ही होगा तो आप जानते हैं कि अली और मैं इस कदम के लिए तयार हैं हम बहुत उटसाहित हैं इसलिए अब इंतजार करें जब तक हम तारीक की घुशना नहीं कर देते बाद में जास्मिन ने मालदीव से अपनी तस्वीरे भी शेर की उसने अली को एक इंस्टेग्राम पोस्ट में टाग भी किया जिसमें लिखा था कि जब मैं तुम्हारे साथ होती हूँ तो हर दिन एक अफसर की तरह लगता है यह देखते हुए कि कैसे मशूर हस्तियां अकसर अपनी संगीत वीडियो की रिलीज के पहले इस तरह के हटकंडे अपनाती है यह नहीं कहा जा सकता कि यह जोड़ा जल्दी शादी करने जा रहा है यह उनके प्रशंसकों का ध्यान खीचने का एक तरीका है अली और जैस्मिन ने बिग बॉस 14 में एक दूसरे के लिए अपना प्यार को जाहिर किया था जहां वे एक दूसरे का हर कदम पर साथ निभाते नजर आए घर से बाहर आने के बाद भी दोनों को अकसर साथ में देखा जाता है वे शोशल मीडिया पर भी एक दूसरे के लिए प्यार का इजहार करने से नहीं कत्राते तो फिलहाल के लिए बस इतना ही मनुरंजन जगत से जुड़ी और खबरों के लिए देखते रहें देशित निउस